हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे चैनल Anam Logic में। दोस्तों, आज जो मैं वीडियो, जैसे कि आपने थंबनेल में भी देखा कि meesho से मुझे तकरीबन अभी जो है, मैंने थंबनेल में तो ऐसा लिखा था कि meesho में मुझे payment दिया है करके, बट meesho की ये दूसरी मेरी payment है। मैं आपको लाइव मोबाइल पे भी दिखाऊंगा, लेकिन उससे पहले मैं चाहता हूँ कि अगर इफ़ आप मुझे फेसबुक पे देख रहे हो तो आप Anam channel, Anam Logic channel पे विज़िट करो, वहाँ पे मैंने लाइव भी बताया। अगर आप इंस्टाग्राम पे देख रहे हो तो इंस्टाग्राम को फॉलो करो और मुझे फटाफट Anam Logic आप गूगल पे भी सर्च करोगे तो भी मिल जाएगा। और फर्स्ट ऑफ ऑल आप यूट्यूब पे सर्च करोगे तो मेरे चैनल पे आप विज़िट कीजिए, वहाँ पे मैंने आ, वहाँ पे मैंने बताया है कि किस तरीके से लाइव payment मुझे दी है और दूसरी बार दिया है, ठीक है। और ये payment का इनका प्रोसेस किस तरीके से है, ठीक है। मैंने meesho के ऊपर पूरा के पूरा प्लेलिस्ट ही बनाया, ठीक है। meesho ने मुझे सिर्फ ये पहली payment दिया है, उसके बाद दूसरी payment तकरीबन दो या तीन दिन पहले आई है। तो मैं सोच रहा था कि इसके ऊपर भी मैं वीडियो बनाऊं ताकि लोग, जो जो लोग meesho यूज़ करते हैं, तो मैं उनको ये बता दूं कि meesho payment देता है, बट उनका हिसाब किस तरीके से है वो मुझे भी नहीं पता कि एक्चुअल में वो किस हिसाब से देते हैं। पहले तो वो ये कहते हैं कि आप कोई भी आपका रेफरल लेके आते हो तो वो कोई भी चीज़ परचेस करता है, समझ लो उसने एक साड़ी परचेस किया और इनका जो टर्म्स और कंडीशन होता है, जैसे कि सात दिन का रिटर्न पॉलिसी होता है। अगर आपका रेफरल अगर सात दिन में अगर वो साड़ी या कोई भी प्रोडक्ट उसने ख़रीदा है वो अगर रिफ़ंड कर देता है तो आपको कोई भी कमीशन नहीं मिलेगा। अगर आपका जो भी रेफरल है वो अगर वो चीज़ को परचेस करता है और सात दिन का जो उनकी पॉलिसी होती है रिटर्न वाली, ठीक है, अगर उसमें वो रिटर्न नहीं करता है और वो पूरी तरीके से ख़रीद लेता है, ठीक है, तो आपको उसका कमीशन मिलेगा नेक्स्ट मंगलवार को। जैसे कि फॉर एग्ज़ाम्पल आज है मंडे, ठीक है, मंडे के दिन आपका आपने एक रेफरल को ज्वाइन किया और वो रेफरल क्या करता है कि उसने एक प्रोडक्ट मंडे को परचेज़ किया, ठीक है, परचेज़ करने के बाद अभी उसका जो रिटर्न की जो पॉलिसी है वो सात दिन बाद है, यानी कि अगले मंडे तक वो बंदे ने अगर आपका जो रेफरल है उसने अगर वो साड़ी या कोई भी प्रोडक्ट जो परचेज़ किया है उसको रिटर्न नहीं करता है, अपने पास रखता है, तो उसके आने वाले जो मंगलवार हैं, ठीक है, उसमें आपका कमीशन आपको ऐड होके मिल जाएगा। ये वो कहते हैं कस्टमर केयर से अगर आप बात करते हो तो वो ये हमें समझाते हैं, ठीक है। दूसरी एक बात मैंने कि आप बहुत सारे लोगों को ये भी शिकायत होती है कि meesho का जो कस्टमर केयर नंबर है वो दिया तो होता है, जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हो इस पे दिया तो होता है, लेकिन उनसे डायरेक्टली कॉल नहीं होती है। तो दोस्तों मैंने एक डायरेक्टली कॉल करके भी दिखाया है, उस उस वीडियो का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा, और बहुत सारे लोगों का कॉल लगा भी है और उन्होंने बात भी किया है। तो दोस्तों अब मैं आपको मोबाइल में लाइव लेके जाके बताता हूँ और वहाँ पे आपको किस तरीके से meesho ने मुझे दो payment किए किस दिन और कितने कितने दिन के बाद दी है, वो मैं आपको लाइव मोबाइल में बताऊंगा। तो चलिए दोस्तों, अगर आप मेरे चैनल में नए हो, फेसबुक में देख रहे हो तो फेसबुक पेज को लाइक कीजिए, इंस्टाग्राम में किया देख रहे हो तो इंस्टाग्राम को फॉलो कीजिए, ठीक है। और जा और मैं आपको आगे तो बताऊंगा कि वो दो payment मैंने मुझे कितनी और कैसे मिली और कितने कितने महीनों बाद मिली। और दूसरा, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करते करते जाना। चलिए शुरू करते हैं। हाँ दोस्तों, देखिए मैं अभी मेरे मोबाइल स्क्रीन पे आ गया और यहाँ पे मैं अभी पहले मैं आपको बताऊंगा मेरे रेफरल, ठीक है, मेरे कितने रेफरल है, क्या है। और meesho से मुझे थोड़ी बहुत शिकायतें हैं, बट वो कौन सी शिकायत है वो भी मैं इस वीडियो में आपको बताऊंगा। तो यहाँ पे सिंपल सा मैं आपको ओपन करूँगा और उसके बाद मैं आपको payment भी दिखाऊंगा कि मेरी जो दो payment meesho ने की है और वो कितनी की है और कितने कितने देर के बाद की है, ठीक है, और इनका हिसाब किस तरीके से काउंट करता है, वो कैसा है, क्या है, सब कुछ मैं इस वीडियो में बताऊंगा। तो दोस्तों सिंपल सा यहाँ पे जैसे meesho app मैं ओपन करता हूँ तो सिंपल सा देखिए यहाँ पे आपको कुछ इस तरीके का इंटरफेस आपको दिखाई देगा। उसके बाद आपको सिंपल सा क्या करना है कि अकाउंट में चला जाना है। अकाउंट में जाने के बाद यहाँ पे आप my journey, यहाँ पे आप कॉल लगा सकते हो, ठीक है। पर दोस्तों बहुत सारे लोगों को ये शिकायत है कि इनकी कॉल प्रॉपर तरीके से लगती नहीं है, ठीक है। तो प्रॉपर तरीके से किस तरीके से लगाना है उसका वीडियो का, उस वीडियो का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, वो वीडियो को आप जाके देख सकते हो और प्रॉपर तरीके से उनको कॉल लगा के आप उनसे बात कर सकते हो। यहाँ पे आप आपको बैंक अकाउंट डिटेल डालना है जिसमें आपके जो भी कमीशन है वो अकाउंट में आ जाएंगे। दूसरा दोस्तों मैं आपको बताऊँगा कि मेरे रिफ़र और अर्न में मैं जैसे ही जाता हूँ, ठीक है, तो दोस्तों यहाँ पे देखिए मेरे रिफ़र नंबर और रेफरल एट हो गए हैं, ठीक है, और पेंडिंग अमाउंट दो सौ बारह बता रहा है। और कमीशन डिटेल के ऊपर मैं क्लिक करता हूँ, ठीक है, कमीशन डिटेल के ऊपर मैं क्लिक करता हूँ तो यहाँ पे इतने सारे लोगों ने मेरे meesho के साथ में रेफरल जॉइंट किया है। उसके बाद पेंडिंग पे मैं जाता हूँ तो यहाँ पे देखिए बहुत सारे लोगों ने यहाँ पे क्या किया है, मेरे जो रेफरल से है शॉपिंग की है, ठीक है, यहाँ पे रेफरल इंसेंटिव्स डाला है, शॉपिंग की है और तीन सौ तेरह रुपये का उन्होंने ख़रीदा है और उसके बाद एक ऑर्डर किया है और उसका अमाउंट बनता है फोर्टी सिक्स रुपीज़, ठीक है। तो दोस्तों यहाँ पे बहुत सारे लोग हैं, लेकिन मुझे meesho से एक शिकायत है कि आप जो meesho वाले हैं, जो ऐप डेवलपर है meesho के, वो प्रॉपर तरीके से ऐप को डेवलप करें, क्योंकि इसमें मुझे तो नहीं समझ में आ रहा है, बाकी आपको समझ में आ रहा है। तो मैंने अबाउट में जाके ईमेल मेरा दे दिया है, तो मुझे मेल करके पूरी तरीके से समझा दीजिए ताकि मैं उसके ऊपर एक वीडियो बना के मेरे जो व्यूवर्स हैं, ठीक है, मेरे जो सब्सक्राइबर है meesho से, मैं उनको अच्छी तरह समझा सकूं कि meesho इस तरीके से आपको इंसेंटिव्स दे रहा है। क्योंकि मुझे अभी देखिए फॉर एग्जांपल मैं अभी आपको समझाता हूँ, ये श्री थम दास जो है, ठीक है, फोर्टी सिक्स रुपये इसका इंसेंटिव्स मुझे मिलता है, ठीक है। अब इनकी पॉलिसी कैसी है कि इफ़ अगर आपकी जो भी, आपका जो भी रेफरल है, ठीक है, उसका जो वो जो वो शॉपिंग करता है, आपका रेफरल, आपके रेफरल आईडी से किसी ने भी शॉपिंग किया, ठीक है, आपने जिसको भी रेफरल बनाया, जैसे कि श्री ताम दास जो है वो मेरे रेफरल है, ठीक है, तो ये क्या है कि इन्होंने शॉपिंग किया है तीन सौ तेरह रुपये की, एक ऑर्डर किया, उसका उसका कमीशन बैठता है फोर्टी सिक्स रुपीज़, ठीक है। और ये फोर्टी सिक्स रुपीज़ अगर इन्होंने रिटर्न, इनके टर्म्स और रिटर्न जो रिटर्न और एक्सचेंज पीरियड जो होता है ये सात दिन का होता है, इसके अंदर अगर उन्होंने रिटर्न कर दिया तो मुझे ये फोर्टी सिक्स रुपीज़ नहीं मिलेंगे, ठीक है। और उसके बाद अगर इन्होंने रिटर्न नहीं किया है, इन्होंने अपने पास रख लिया और सात दिन इनके कंप्लीट हो गए, यानी ये रिटर्न और एक्सचेंज का जो पीरियड है वो कंप्लीट हो गया और इन्होंने रिटर्न नहीं किया तो इसका कमीशन मुझे आने वाले उसके बाद वाले जो ट्यूसडे होता है उसमें मिल जाना चाहिए। पर आपको ऐप में ये बताना चाहिए कि भाई ये जो श्री ताम दास जो है इन्होंने रिटर्न कर दिया है तो आपका जो रेफरल अमाउंट है ज़ीरो हो जाएगा, ठीक है। ऐसा शो करना चाहिए। अगर इन्होंने रिटर्न नहीं किया तो यहाँ पे कंप्लीटेड करके लिख के आना चाहिए कि आपका जो कमीशन है वो नेक्स्ट ट्यूसडे को आपके बैंक अकाउंट में मिल जाएगा। ऐसा ऐप डेवलपर जो है वो ऐसा ऐप को डेवलप करे। मैं meesho से बस यही अपील करता हूँ, क्योंकि मेरी नज़र से चूक हुई है या कुछ है, लेकिन ऐप में मुझे बिल्कुल भी समझ में नहीं आ रहा है। अगर अगर सब जो भी meesho से रिलेटेड काम करते हैं और वो ये जानने आए हैं कि भाई कि अब मुझे meesho meesho से जो इंसेंटिव है वो मिला है कि नहीं मिला है, मुझे मिला है वो भी दो बार मिला है। बस जो भी ऐप डेवलप करता है बस इससे मुझसे यही कहना है कि भाई जब भी कोई भी बंदा उनके रिटर्न और एक्सचेंज की जो पीरियड है उसमें अगर रिटर्न कर देता है तो उसका अमाउंट यहाँ पे ज़ीरो बता दीजिए, अगर रिटर्न नहीं करता है तो उसका कमीशन कंप्लीटेड और नेक्स्ट ट्यूसडे को जो भी आने वाला ट्यूसडे है उसमें वो जो जो भी जिसके रेफरल से वो बना है तो उसके रेफरल के उसके बैंक अकाउंट में वो अमाउंट ट्रांसफ़र हो जाना चाहिए, ठीक है। बस यही मेरी मे, मेरे जो है meesho से बात करनी है। बाकी तो वो दे रहा है, वो तो इंसेंटिव्स दे रहा है और किस हिसाब से दे रहा है वो कुछ समझ में नहीं आ रहा है। और कस्टमर केयर से भी मैंने बात किया है और जैसे बात किया उस वीडियो का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया, वो भी वीडियो आप देख सकते हो कि कैसे आप डायरेक्टली बात कर सकते हो कस्टमर केयर के साथ में, ठीक है। तो वो उससे भी मुझे कोई संतुष्ट जवाब नहीं मिला है, ठीक है, और प्रॉपर तरीके से मुझे उसमें जवाब नहीं मिला है। दूसरा एक और चीज़ मुझे इसमें बताना था कि आज number of referral rising star level one ही है, उससे नीचे ये जा ही नहीं रहा है। मेरे तकरीबन यहाँ पे इतने सारे लोग ज्वाइंट होते हैं बट उसके नीचे ही जाता ही नहीं है और ये सुपर स्टार के लेवल तक अभी तक पहुँचा ही नहीं है, ठीक है। दोस्तों ये भी थोड़ा अपडेट में कितना हर बार अपडेट आता है तो meesho में पूरी तरीके से अपडेट कर देता हूँ, ठीक है। दोस्तों बस यही बताना था आपको कि meesho ने मुझे अमाउंट दिया है और अमाउंट कितना दिया है वो मैं अभी आपको बता देता हूँ। यहाँ पे अगर मैं माई payment पे जाता हूँ तो यहाँ पे देखिए एक सबसे पहले payment आई थी पंद्रह सितंबर को, ठीक है, जो कि नाइन्टी सेवन रुपीज़ थी, और दूसरी payment आई थी सोलह फरवरी को जो कि थर्टी सेवन रुपीज़ थी। सिर्फ यही दो payment मुझे इंसेंटिव्स के तौर पर meesho ने दिए हैं, ठीक है, और बिल्कुल इसके अलावा बिल्कुल भी मुझे नहीं दिया, जबकि मेरे रेफरल भी काफ़ी है और मेरे रेफरल शॉपिंग भी करते हैं, ठीक है। लेकिन अब ये ऐप में क्या गड़बड़ी है, क्या किस हिसाब से वर्क करता है वो मुझे भी नहीं पता, और मैंने कस्टमर केयर से बात किया तो वो भी प्रॉपर तरीके से नहीं समझाते। अगर कोई meesho वाला बंदा अगर मुझे समझा पाता है तो प्लीज़ मैंने मेरा जो चैनल है उसके अबाउट में मैंने मेरा जीमेल आईडी दिया हुआ है, उससे मुझे कांटेक्ट करके आप मुझे बता सकते हो कि meesho इस तरीके से वर्क करता है और इस तरीके से आपको जाके आप आप उस तरीके से आप चेक कीजिए तो आपको अच्छी तरह समझ में आ जाएगा। कुछ कोई अगर हेल्प करने वाला है तो कर सकता है। अगर मुझे समझ में आ गया तो मैं यकीन दिलाता हूँ कि मैं इसके ऊपर भी एक वीडियो बनाऊँगा और मेरे व्यूवर्स को कम्प्लीटली प्रॉपर तरीके से समझाऊंगा कि meesho इस तरीके से वर्क करता है करके। तो दोस्तों मुझे उम्मीद है कि अभी आपको समझ में आ गया होगा।